Hey guys, welcome on AKS Education YouTube channel. तो आज की जो अपडेट निकल के आ रही है BPSC Mineral Development Officer Recruitment 2020 की, ये बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की जो है वैकेंसी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो पोस्ट नेम सबसे पहले मैं बात करूँ तो मिनरल डेवलपमेंट ऑफिसर की पोस्ट है। इसके इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो स्टार्टिंग जो है फॉर्म फिलअप की वो है 1 मई 2020 से स्टार्ट हो रही है इसकी फॉर्म फिलअप की डेट। लास्ट डेट की बात करें तो 18 मई 2020 रखी गई है। फी पेमेंट की लास्ट डेट की बात करें तो 25 मई 2020 तक आप फी पे कर सकते हैं। उसके बाद बात है कि last date for form completion की क्या है, तो ये है 2 जून 2020 तक आप फॉर्म कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद last date receipt, hard copy receipt करने की लास्ट डेट क्या है, तो 10 जून 2020 लास्ट डेट है, जो आप हार्ड कॉपी भेजेंगे वहाँ रिसिप्ट करने की डेट है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। तो एप्लीकेशन फ़ी जो है अगर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के आप हैं तो आपको जो है सेवन फिफ्टी रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। अगर एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप कैटेगरी के हैं तो टू हंड्रेड रुपीज़ आपको फॉर्म फ़ी लगेगा। अगर बिहार डोमिसाइल के फीमेल हैं, किसी भी कैटेगरी में आप बिलोंग करते हो तो आपको दो सौ रुपये लगेंगे। उसके बाद बात करें पेमेंट किस तरह से करेंगे, तो पेमेंट ऑनलाइन किया जाएगा, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। एग्जाम लोकेशन की बात करें तो बिहार में कहीं भी आपको सेंटर दिया जा सकता है एग्जाम का। उसके बाद बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट जो है आपका 1 अगस्त 2020 के अनुसार काउंट किया जाएगा। उसके बाद मिनिमम एज जो आपकी होनी चाहिए वो 21 ईयर्स होनी चाहिए। मैक्सिमम एज अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी के लिए तो 37 ईयर्स होनी चाहिए और फीमेल कैटेगरी है तो आपका 40 ईयर्स मिल जाएगा आपको। मैक्सिमम एज की अगर हम बात करें एससी कैटेगरी के लिए, एससी एसटी के लिए तो 42 ईयर्स रखा गया है। और अगर एज रिलैक्सेशन की हम बात करें तो एज पर इंडियन गवर्नमेंट का जो रूल है उसके अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर ओबीसी कैंडिडेट है या फिर आप एससी एसटी कैंडिडेट है तो आपको उसके अनुसार एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। नंबर ऑफ पोस्ट की अगर बात करें तो 20 जो है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 20 है। उसके बाद पोस्ट नेम जो है मिनरल डेवलपमेंट ऑफिसर का है। और अगर हम कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 8 पोस्ट यहाँ पे रखा गया है। उसके बाद ईबीसी कैटेगरी के लिए 4 पोस्ट है। उसके बाद बीसी कैटेगरी के लिए 2 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 पोस्ट और एससी के लिए 3 पोस्ट और एसटी के लिए 1 पोस्ट रखा गया है यहाँ पे। अगर पे स्केल की बात करें तो अच्छा पे स्केल आपको मिल जाएगा एज पर रूल जो है। बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो इसमें जो है दिखा गया कि candidate having second class MSc in geology या फिर अप्लाइड जियोलॉजी या एमटेक इन जियोलॉजी या फिर degree in mining engineering from any recognised university institute will be eligible for this recruitment. तो अगर आप ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप ज़रूर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, रिक्वायर्ड लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट की, जो कि आपको सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट लगेगा यहाँ पे देना पड़ेगा, जो कि है मैट्रिकुलेशन का मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट किसके लिए, तो एज प्रूफ के लिए। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मार्कशीट या सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। अगर पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है तो आपको देना पड़ेगा, आपको क्या है कास्ट सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। उसके बाद selection will be based on written mode in following stages. अब देखिए सिलेक्शन जो होगा पहले प्री एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद मेंस एग्जाम लिया जाएगा, इसके अनुसार आपका क्या होगा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा।
तो दोस्तों अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पे फुल नोटिफिकेशन का भी लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके फुल नोटिफिकेशन इसका पढ़ सकते हैं डिटेल में, और लिंक भी अप्लाई लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इनके वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इसी तरह अपडेट आते रहेंगे इस चैनल पे। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना और कमेंट जरूर करके बताना आपको कि वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching this video.